इस्रेल के लगातार हमलों से घाजा पहले से ही सुलग रहा है अब फिलिस्तीन का बड़ा हिस्सा कहा जाने वाला वेस्ट बैंक का इलाका भी उबलने लगा है इस्रेल ने अब यहां कर दी है ड्रोन स्ट्राइप हमला ऐसा की एक ही वार में छे लोग मारे गए हमास के डिप्टी चेफ साले अल अरूरी की मौत के बाद से वेस्ट बैंक गुस्से की आद में जुलस रहा है अरूरी का नाता वेस्ट बैंक से था वेस्ट बैंक अरूरी को अपना हीरो मानता था अरूरी के एक इशारे पर वेस्ट बैंक कुछ भी कर गुजरने को तयार रहता था अब वेस्ट बैंक में इसरेल के अवैद सेटलर्स और फिलिस्तीनी लोगों के बीच जड़ब तेज हो रही है वेस्ट बैंक में इस वक्त बहुत हंगामा है इसरेल नहीं चाहता कि घाजा के बाद वेस्ट बैंक में दूसरा फ्रंट खुले एक और मोर्चे पर उसे घाजा से भी बड़ा युद्ध लड़ना पड़े यही वज़े है कि अब इसरेल ने वेस्ट बैंक के ऊपर अपनी ड्रोन फोर्स एक्टिव कर दी है और वेस्ट बैंक में इसरेल के लिए सबसे ख़तरनाक इलाके में एक बड़े हमले को अंजाम दिया गया घाजा में हमास से युद्ध होने के बाद ये वेस्ट बैंक में अब तक का सबसे बड़ा हमला कहा जा रहा है इस्रेल ने West Bank पर एर श्ट्राइक की इस हवाई हमले में च्छे लोगों की मौके पर ही मौत हो गई इस हमले के बाद West Bank में इस्रेल से बदला लेने की मांग की जा रही है फेलिस्तीन के स्वास्त विभाग का कहना है कि इस्रेयल की सिना ने आम लोगों की एक सभा को टार्गेट बनाया और ड्रोन से मिसाइल फार कर दी वेस्ट बैंक के लोगों को लगने लगा है कि इस्रेयल से डील करना है तो हमास की तरह लड़ना है वेस्ट बैंक इस वक्त जश्न के बीच ऐसे बारूत के धेर पर बैठ चुका है जिसका ट्रेगर कब दबेगा ये इसरेल भी नहीं जानता सवाल है कि क्या वेस्ट बैंक के लोग भी हमास के रास्ते पर चल पड़ेंगे क्या इसरेल पर टूटेगा वेस्ट बैंक का तूफान गाजा के बाग वेस्ट बैंक युद का दूसरा एपी सेंटर बनने जा रहा है वेस्ट बैंक फिलिस्टीन का वो हिस्सा है जो गाजा से करीब 20 गुना बढ़ा रहे है और यहां करीब 30 लाख लोग रहते हैं जो फिलिस्टीनी हैं यहीं से इसरेल को 7 अक्टूबर जैसे हमले का खत्रसत आ रहा है ऐसा इसलिए क्योंकि वेस्ट बैंक के फटर मुव्मेंट के नेता समीर अल मश्रावी ने बहुत बड़ी बात कहती है फिलिस्टीनी मीडिया के मताबिर फटर मुव्मेंट के नेता समीर अल मश्रावी ने कहा है कि हमास ने जो किया वो फिलिस्टीन के लोगों के लिए फक्र की बात है और इसरेल से लड़ने के लिए भिर से चापा मार युद्ध की शुरूआत जरूरी है फिलिस्टीन की सरकार का कहना है कि 7 अक्तूबर को युद्ध शुरू होने के बाद से अब तक वेस्ट बैंक में हुए हमलों में 339 लोगों की मौत हो चुकी है जबकि 1200 से ज़्यादा लोग घायल है और 240 लोगों को आईडिय अपने बंधक बना लिया है एक तरफ फिलिस्तीन है जो इसरेल में मासूमों के कतल का आरूप लगा रहा है तो दूसरी तरफ इसरेल की सरकार जिसे हमास के खात्मे से कम कुछ भी मनजूर नहीं है इसरेल के प्रधान मंद्री नेतनियाहू ने एक बर फिर दोराया है क्योंकि सेना का यह उपरेशन तब तक खत्म नहीं होगा जब तक कि फिलिस्टीन से हमास के लडाकों का पूरी तरह से खत्मा नहीं हो जाता नेतनियाहू नेकहा कि करीब तीन महीने पहले हमास ने जो हमला किया है उसकी कीमत हमास को अभी और चुकानी होगी इसरेल की सेना तब तक घगाजा मे युद लड़ेगी जब तक वो हमास की कमरना तोर दे ताकि वो इसरेल के लिए कभी खत्राना रहे जाग ये नेतनियाहू की कसम है कि वो हमास के हर नेता को चुन्चुन कर मारेंगे अरूरी को खत्म करने के बाद सबसे जादा डर इसमाईल हानिया को लग रहा है हिस्बॉल्ला भी घबराया हुआ है कि अगला अटैक उसके चीफ हसन नसरल्ला पर ना हो जाए क्योंकि अरूरी का जिस्ट ड्रोन स्ट्राइक में अंथुआ उसे लेबनान की राजधानी बेरूत में ही अंजाम दिया गया इस्रेयल में हमास के पॉलिटिकल ब्यूरो के डिप्टी प्रमोक साले अल-अरूरी को मार डाला यानि हमास का नमबर टू खत्म हो गया लेबनान के बेरूत में होई ड्रून स्ट्राइक में हमास के कई अधिकारी मारे गया और इसमें साले अल-अरूरी सबसे बड़ा नाम है वल्कामत अल-वतनियत अल-कबीरा शहीद श्चेख सालिह अल-अरूरी अबु मुहम्मद मुएकिदू अन अग्तियाल अल-इह्तिलाल अस्यूनी लिल-अखिल काइद अल-वतनी अल-कबीर अल-मुजाहिद हमास बहुत अच्छी तरह जानता है कि इसरेल अपने दुश्मनों को पाताल में भी नहीं बख्षता यही वजह है कि अब बैंक में अरूरी के समर्थन में उठने वाले हर सिर्कों नेतन्याहू की सेना कोचल देना चाहती है यह तस्वीर देखिए जो वेस्ट बैंक के जनिन शहर से ही आई है यहाँ आईडियफ ने एक घर में रेट डाली और तोड़कोर की दरसल वो यहाँ मुस्तफा नाम के एक लड़के की तलाश में आये थे मुस्तफा के पिता का कहना है कि वो जब पहली बार इस्रेयली सेना ने यहाँ रेट डाले उस से पहले ही उनका बेटा यहाँ नहीं है फिर भी इस्रेयल की सेना यहाँ बार बार आती है इस्राइल की सेना को शक है कि अरूरी की मौत के बाद वेस्ट बैंक में हुई हिंसा में कही ना कही मुस्तफा का हाँ थे साले अल-अरूरी इसलिए बड़ा नाम था क्योंके साथ अक्टूबर के हमले के बारे में जिन टॉप कमांडर्स को जानकारी थी उसमें अरूरी का भी नाम था साले अल-अरूरी की मौत इसलिए हमास को परिशान कर रही है क्योंकि अरूरी ने ही हमास के मिलिटरी विंग को तयार किया था अब अरूरी की मौत के बाद हमास क्या करेगा क्योंकि वो तो पहले से ही घाजा में घिरा हुआ है घाजा में 22,700 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है रोज सेक्डों लोग इसरेल की बंबारी में मारे जा रहे हैं लेकिन इन सब के बीच जब हानिया की बयानबाजी कतर से जारी है तब साले अल-अरूरी ने लेबनान में रहकर मोर्चा समाला हुआ था 7 अक्टूबर को इसरेल पर हमास के हमले के बाद जब इसरेल ने घाजा में ग्राउंड ओपरेशन चलाने की तैयारी की थी इसरेल के खुफिया एजनसी मुसाद 7 अक्टूबर का बदला हमास और उसके समर्थकों के एक-एक लीडर को मौत दे कर लेना चाहती है मुसाद की आखों में बदला है मुसाद में ऐसा जिगरा है कि इसरेल के दुश्मन पानी नहीं मांगते ये बात हमास भी जानता है कि 7 अक्टूबर के हमले ने उसके एंकाउंटर का स्टेश तैयार कर दिया है उसने साले अल-अरूरी को मार दिया है और अब उसके निशाने पर हैं हमास के नमबर वन लीडर इसमाईल हानिया मुसाद का टार्गेट नमबर दो है खालिद मेशाल क्योंकि साले अल-अरूरी की मौत हो चुकी है ये तीनों नाम हमेशा इसरेल को खटकते रही है और अब इन में से एक कोतो इसरेल ने हमेशा के लिए मौत की नीन सुला दिया है साथ ही गाजा में तीन महीने से बंबारी चल रही है उसमें करीब 23,000 लोगों की मौत हो चुकी है इसमें ज्यादा तर महिलाएं और बच्चे है वैसे घाजा से जो लिंक मिले हैं उसके बाद मुसाद अचानक सुपर एक्टिव हो गया है नेतन्याहू के ओर्डर पर मुद्दा अब सिर्फ ओपरिशन है और नेतन्याहू ने तो साफ साफ कही दिया है कि दुनिया का कोई भी कोना हो चाहे वो घाजा हो या फिर कोई और जगा हमास का अंध फाइनल है और ये हो कर रहेगा हलाकि ये अंध कब होगा ये कोई नहीं जानता है क्योंकि भले ही इस्रेयल ने हमास को नेस्तो नाबूत करने की कसम खा रखी हो लेकिन सच यही है कि हमास से भी इस्रेयल को कड़ी ठक कर मिल रही है दूसरी तरफ हेजबुल्ला ने इस्रेयल की नाक में दम कर दिया है